हे व्हाट्सअप एवरीबॉडी, जैसा कि आप देख सकते हो मैं जो हूँ अभी गो godaddy के यहाँ पे ऑफिशियल वेबसाइट पे हूँ और ये जो है godaddy डॉट कॉम है। Okay, in dot godaddy dot com, वहीं पे मैं जो हूँ दूसरा टैब में जो है वो namecheap डॉट कॉम मैंने यहाँ पे खोल रखा है और दोनों की जो बीच है वो कंपैरिजन करूँगा। देखिए यहाँ पे मैंने एक रैंडमली जो है वो कोई भी यहाँ पे domain चूज़ किया है और यहाँ पे भी चूज़ किया है और दोनों को सर्च करते हैं। यहाँ देख सकते हैं दोनों जो है यहाँ पे, यहाँ पे अभी मैं कोई फर्जी नहीं कर रहा हूँ, तो यहाँ पे एकदम लाइव जो है वो आप सभी को दिखाई देगा। यहाँ पे देखिए 199 यहाँ पे दिखाई दे रहा है। ओके, इसे ऐड टू कार्ट करते हैं ज़रा और देखिए इसमें चेकआउट का जो यहाँ पे टोटल सब यहाँ पे बन रहा है बिल, देखते हैं कितना का क्या क्या बिल बन रहा है। ओके, इसमें ये जो पहले का है ये अभी का है, एक कुछ पहले का जो मैंने सर्च किया था उसे मैं डिलीट कर देता हूँ अभी फ़िलहाल और देखते हैं इसका जो है क्या आता है। तो देखिए दो साल के लिए इसका बहुत कम है, बारह सौ अड़तालीस। ओके, namecheap पे आते हैं। namecheap पे देखिए एक फर्स्ट ईयर के लिए तो बहुत कम दिखा रहा है। ओके, ये डॉट मी है, डॉट कॉम शायद अवेलेबल नहीं है। ओके, डॉट कॉम शायद अवेलेबल, हाँ यहाँ पे है। ओके, अवेलेबल है, तो इसे मैं ऐड टू कार्ट करता हूँ और देखते हैं यहाँ पे क्या होता है। तो देखिए व्यू आइटम्स में मैं क्लिक करता हूँ, देखते हैं ये जो है पहले से था हाउस, इसे डिलीट करते हैं। यहाँ पे देखिए डॉट कॉम पे आया। ओके, यहाँ पे जो है वन ईयर रजिस्ट्रेशन के लिए आपको नाइन पॉइंट जीरो सिक्स लग रही है। ओके, वन ईयर के लिए नाइन पॉइंट जीरो सिक्स, जिसे मैं डॉलर से कन्वर्ट कर देता हूँ इंडियन में। यहाँ देखिए नाइन पॉइंट जीरो सिक्स कन्वर्ट किया मैंने, तो देख सकते हैं आप जो है कितना आ रहा है, सिक्स हंड्रेड सिक्सटी रुपीज़ आ रहा है इंडियन रुपीज़ में। लेकिन अब ये तो एक साल का था, लेकिन आपको जो है वो domain एक साल से ज़्यादा चलाना है, तो इसको सपोज किए कि मैं टू ईयर्स करता हूँ। ओके, टू ईयर्स। अब देखिए ये अठारह अठारह डॉलर हो रहा है। ओके, अठारह अठारह डॉलर हो रहा है टू ईयर्स के लिए। फिर फोर ईयर के लिए करता हूँ तो छत्तीस डॉलर। तो एक बार मैं जो टू ईयर्स के लिए हिसाब से देखता हूँ यहाँ पे अठारह डॉलर के लिए कितना होता है। ओके, अठारह डॉलर के लिए तो ये देख, यहाँ पे सॉरी यहाँ पे करना है, अठारह डॉलर के लिए करता हूँ तो देखिए तेरह सौ बारह रुपये हो जा रहा है, वो तेरह सौ बारह रुपये हो जा रहा है। और वहीं अगर godaddy का देखता हूँ तो godaddy में देखिए यहाँ पे जो है ये मैंने अभी किया था, इसे कार्ट कार्ट को मैं देखता हूँ क्या गया, यस कंटिन्यू टू कार्ट में मैं क्लिक करता हूँ तो इसका जो है अभी थोड़ा पता चल जाएगा। इसमें जीएसटी या सब भी जोड़ के भी जो है वो आपको बताया जाता है। दो साल का दोनों जो है वो मैं कंपेयर करता हूँ कि दोनों का प्राइसिंग क्या है। यहाँ थ्री ईयर सेलेक्ट हो गया, मैं इसे टू ईयर जल्दी से कर देता हूँ। ओके, तो ये आपको अठारह पॉइंट वन टू दिखाई दे रहा है और आपकी फ़ीस उस सब लेकर, ओके फ़ीस सब, सब कुछ फ़ीस जो है यहाँ पे लेके, वहीं अगर godaddy पे करता हूँ और इसमें करता हूँ तो देखते हैं कितना आता है, मतलब कि दोनों के बीच के डिफरेंस। इस बीच में आपको बता दूं कि namecheap जो कंपनी है वो दो हज़ार में खुली थी, टू थाउजेंड में, मीन्स ये इक्कीस साल पुरानी कंपनी है और ये इतनी फेमस कंपनी नहीं है क्योंकि देखिए इसमें जो domain प्रोवाइड करती है रजिस्ट्रेशन और वेब होस्टिंग, इसकी दो ही दो ही मेन काम है। ओके, लेकिन वहीं अगर हम godaddy की बात करें तो godaddy बहुत ही ट्रस्टेड कंपनी है और ये बहुत पुरानी कंपनी है। देख सकते हैं ये जो है ये नाइनटीन हंड्रेड नाइन्टी सेवन की कंपनी है और ये जो है अभी इसके टोटल जो एम्प्लॉय हैं सेवन थाउजेंड है। और मैंने godaddy के कंपनी मीन्स एम्प्लॉय से बात की थी जब मेरी जो है वो एक domain में कुछ प्रॉब्लम आई थी तो, तो बहुत ही अच्छे से उन्होंने मेरे इशू को रिजॉल्व कर दिया था। तो I trust GoDaddy rather than Namecheap. अब देखते हैं godaddy का आ गया होगा। अब देखिए यहाँ पे जो है ये प्रोफेशनल ईमेल को मैं डिलीट करता हूँ और ये जो है आपकी कटकुट की आती है बारह सौ अड़तालीस और इसकी आ रही थी आपकी एटीन पॉइंट वन टू, यानी कि इसकी अगर देख ले तो ये आ रही थी तेरह सौ बारह। तो कहीं ना कहीं थोड़ा सा सस्ता आपको पड़ जाता है godaddy पे और इसकी ट्रस्ट भी ज़्यादा है और ऐड भी आप बहुत ज़्यादा देखते हो तो आप जो है वो रिलाई कर सकते हो godaddy डॉट कॉम पर। और I hope कि आपको बेसिक डिफरेंस समझ में आ गया होगा। आप ऐसे ही जाकर जो है वो और सभी का डिफरेंस देख सकते हैं। But I would like to recommend कि you should go with GoDaddy dot com and it is more trusted and customer service is also very good. So thanks for watching the video, have an awesome day.